अनूपशहर छोटी काशी में रहने वाले संत निजानंद धाम आश्रम के अध्यक्ष स्वयं प्रकाश तीर्थ संतों द्वारा माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को कार्तिक मेले के पावन पर्व पर यह मांग रखकर विधायक को प्रार्थना पत्र देते हुए बताया कि छोटी काशी नगरी गंगा जी का जल सीवर ट्रीटमेंट प्लांट के गंदे पानी से निर्मल नहीं रहता है। ये लोग जल का शोधन मशीनरी के द्वारा करके गंगा जी में डाल देते हैं, परंतु कभी कभी गंदा पानी भी सीवर का गंगा में डाल देते हैं। इसका अस्थायी इलाज है कि सीवर लाइन के गंदे पानी के लिए अलग से नाला बनाकर दूसरी नदी व खेतों में पहुँचाया जाए, जिस पानी के द्वारा सिंचाई करने में खेती को बल मिलेगा। राजस्थानी पत्थर द्वारा गंगा जी के पुल से लेकर नगर के अंतिम छोर तक घाट निर्माण कराने की मांग की और यह भी बताया, आने वाले श्रद्धालु गंदगी करते हैं, पॉलीथीन का अवशेष जो रहता है अपने वस्त्र घाटों पर डालते हैं, तो कच्चे घाटों पर हम उनको पकड़ना चाहते हैं। तो अधिकांश समय ऐसा होता है कि हम पकड़ नहीं पाते। अगर सही से घाट सुंदर बन जाएगा तो वहाँ असामाजिक तत्व भी पकड़ने में आसानी रहेगी, उनको गंदगी नहीं फैलाएँगे, इस बारे में जागरूक किया जाएगा। गवर्नमेंट चाहे सुशासन को, सुशासन तो उन लोगों पर कार्रवाई नहीं कर पा रही है और श्रद्धालुओं को ठेस पहुंचती है। गंगा जी जैसे पवित्र स्थान में असामाजिक तत्व यहाँ पर यहाँ पर गंदगी फैलाते हैं। और आपको बता दें, कल देखा गया कि बीड़ी पीने की तैयारी कर रहे थे, जब उनको रोका गया तो संत द्वारा वहाँ पर जो मौजूद थे, इस प्रकार से सुंदरता विविधता कायम रहे, इस कारण को लेकर परम गति ऐसे नहीं मिलती, स्वच्छता ऐसे ही प्राप्त नहीं होती, उसके लिए अनुशासन होता है, पवित्रता के लिए नियम होते हैं, उनको पालन करने के लिए सुंदर घाट का निर्माण अति आवश्यक है। आप देख रहे हैं श्रद्धालु स्नान कर रहे हैं, सुअर वहीं घूम रहे हैं, सुअरों पर नियंत्रण एप्लीकेशन देने के बाद भी गवर्नमेंट को नहीं इस ओर ध्यान दिया, गवर्नमेंट ने इस ओर ध्यान नहीं दिया, इसलिए योगी जी से विशेष आग्रह है कि इस कार्य को पूर्ण कर विलंब रहित हमारे जीवन को सुंदर शांति बनाने का प्रयास करें, जिससे परमात्मा की प्राप्ति हो और उनका ध्यान लगाया जा सके।
महाराज क्या नाम है आपका और क्यों बैठे हैं अनशन किस लिए कर रहे हैं अनशन?
स्वामी स्वयं प्रकाश तीर्थ। ये अनशन व्रत गंगा जी का पुल से लेकर के छोटी काशी नगरी के अंतिम छोर तक राजस्थानी लाल पत्थर में घाट का निर्माण योगी जी को करने के लिए आग्रह कर रहे हैं, जिससे कि यहाँ आने वाले श्रद्धालु गंदगी करते हैं, पॉलीथीन का विशेष ज़ोर रहता है, अपने वस्त्र घाटों पर डालते हैं तो इन कच्चे घाटों पर हम उनको पकड़ना भी चाहते हैं तो अधिकांश समय ऐसा होता है कि हम पकड़ नहीं पाते हैं। यदि सही से घाट सुंदर बन जाएगा तो वह असामाजिक तत्व भी पकड़ने में आसानी रहेगी उनको और गंदगी नहीं फैलाएँगे। गवर्नमेंट चाहे सुशासन तो उन लोगों पर सुशासन अभी नहीं कर पा रही है क्योंकि पकड़ में नहीं आ पाते हैं। और श्रद्धालुओं को ठेस पहुँचती है कि गंगा जी जैसे पवित्र स्थान में असामाजिक तत्व ज़ोर कर रहे हैं, मादकता का प्रयोग करके गंगा घाटों पर बैठते हैं। कल हमने देखा कि बीड़ी पीने की तैयारी कर रहे थे, मैंने उनको रोका, संत मौजूद थे मेरे साथ में कई। तो इस प्रकार से सुंदरता, दिव्यता स्थिर रहे, कायम रहे, इस कारण को लेकर के परम गति ऐसे नहीं मिलती, स्वच्छता ऐसे ही नहीं प्राप्त होती, उसके लिए अनुशासन होता है, पवित्रता के लिए नियम होते हैं, तो उनको पालन करने के लिए सुंदर घाट का निर्माण अति आवश्यक है। आप देख रहे हैं श्रद्धालु स्नान कर रहे हैं, सुअर वहीं घूम रहे हैं। सुअरों पर हम नियंत्रण एप्लीकेशन देने के बाद भी गवर्नमेंट को नहीं निजात पा रहे हैं। इसलिए योगी जी से विशेष आग्रह कि इस कार्य को पूर्ण कर विलंब रहित हमारे जीवन को सुंदर शांति मय बनाने का प्रयास करें, जिससे कि परमात्मा की प्राप्ति हो, उनका हम ध्यान लगा सकें गंगा घाटों पर। अभी हम गंगा घाटों पर बैठकर ध्यान नहीं लगा पाते, लोग अभद्रता करते हैं, यहाँ पर धूम्रपान करते हैं, मादकता का प्रयोग करते हैं, लड़ाई झगड़ा करते हैं। इन्हीं व्यवहारों को देखते हुए हम एक लक्ष्य पर पहुँचे हैं कि पॉलीथिन भी एक बार हम देख लें तो उसको हम कम से कम पकड़ तो सकें। अभी हम पकड़ ही नहीं पा रहे हैं, कौन डाल रहा है कचरा, कहाँ से उस पॉलीथिन में लेकर के आ रहा है। तो इन्हीं कारणों को लेकर के हम इस अनशन व्रत पर, आंशिक अनशन व्रत है आज का, यदि ये योगी जी नहीं स्वीकार कर पाएंगे, बात को पूरी नहीं कर पाएंगे, तो आगे संतों का आंदोलन रहेगा और अनशन व्रत फिर आगे भी करेंगे, ऐसा हमारा संकल्प रहेगा।